नमस्कार में आपके साथ मनीशा और आप देख रहे हैं दा उरे निव्ज फोर्चूनर एवं टाटा सफारी की जोरदार भिड़त गाड़ी में सवाल लोग बाल बाल बचे तुई पूरा मामला चिरगाओं जासी से है जहां चिरगाओं बरल बाईपास संदीप होटल के पास अपनी फोर्चूनर गाड़ी में सवार होका जहासी से मौट की ओर जा रहे थे जब वोए करीब दोपहर एक बजे चिरगाओं हाईवे बरल पाईपास संदीप होटल के पास पोचे ही थे तो वही मौट सेमरी से चिरगाओं की ओर आ रही टाटा सफारी गाड़ी की चिरग अंदर प्रिविस करने से पूर्वी जोड़दार भिड़त हो गए जिससे दोनों गाड़ी मौके पर बुरी तरह चहती ग्रस्त हो गई हाला कि दोनों गाड़ियों में सवार लोगों को जादा गंबी चोटे नहीं आए और चूनर गाड़ी में सवार गरोठा बिदायक अंतोस कुमार अवस्ती अपनी भारी प्लिसवल के साथ घटना इस्तल पर पहुचे और थाना प्रिभारी ने अमेले गरोठा बिदायक सहीच चालफ को गाड़ी से साकुसल निकाल कर जात परिक्षड हेतु जासी मेडिकल कॉलेज भीज दिया जानकारी के अनुसार गरोठ अविदायक जवार सिंग राजपूर जहासी से विक्सित संकल प्यात्रा के तहट आयूजित होने जा रहे कारी करम में गरोठा चेत के ग्राम अतरिया जा रहे थे प्रन्तु हुआ अतरिया के पहुचने से पहले ही चिरगाओं बरल बाइपास के पास दुरघटना के सिकार हो गए प्रिस सूचने के अनुसार टाटा सेफारी गाड़ी नंबर यूपी तिरानबे एवाई तैतालिस अठतर चाला सिवाम यादव पुत्र चतुर सिंग यादव उम्रे करीब 26 बर्स निवासी सेमरी थाना मोठ जनप जहासी बताया गया जो कि सफारी गाड़ी में अक दवल जीरो छेट जीरो में सवार थे अरे सर विदायक का एक्षेंट की जर्चा हुई है क्या हम पूर जांसी जन्पद में आज मानिया विदायक जी गरोटा अपना शेत्र में जा रहे थे चिरगाओं काना शेत्र अंतरिकत जो कानपूर का हैवे है उसमें उनका गाड़ी आरबैक वेगरा पूल लिया दोना गाड़ी में और अभी दोनों किसी को कोई चोट नहीं है मानिय विदायक जी भी पूर्ण तरिके से सुरक्षित है अभी हम लोग मेडिकल कालेज में मौजूद है पूरा एक्सरे सब को करा लिया गया है और उनका हलका सा उंगली में करो है अदरवाइस मानिय विदायक जी एकदम पूर्ण तरिके से सुरक्षित है और गटना स्थल पे हम लोग अभी मौकम होएने करेंगे और जोनों जो आक्षेंट हुआ वो जोना गाड़ी अभी ताना में ले जाया जारा आगे विदिकारवे की जाएगी सामने वाली टक्क अब तो समधे तब ही बात नहीं हुई है जैसे चेरियर मिलेंगे उसी सबसे कार रही हुए उस दूसी गाली किते लोग थे